Hello Everyone, Welcome to Eldrose Institute दोस्तों, अगर आपको घूमना और घूमाना अच्छा लगता है और अगर आपको घूमने का शौक है तो Travel and Tourism आपके लिए Best Career Option हो सकता है आज कर ट्रेवल and Tourism करियर बनाने के लिए एक अच्छा option बन चुका है इसमें करियर बनाने के लिए कई तरह के options available है अगर आप Travel and Tourism सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप इस फिल्ड से जुड़े courses को करके असानी से इस फिल्ड में entry कर सकते हैं तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Travel and Tourism Industry के सबसे popular और demanding course के बारे में बताने बाला हूँ जिसका नाम है Diploma in Travel and Tourism Management जी हाँ, Travel and Tourism Management के Diploma course के बारे में एक ऐसा course जिसे complete करने के बाद आपको इस सेक्टर में unlimited job opportunities तो मिलती ही हैं और उसके साथ साथ आप काफी अच्छे लवल पे salary भी earn कर सकते हैं So friends, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा के क्या होता है Diploma in Travel and Tourism Management का course कैसे आप इस course को कर सकते हैं इस course को करने के लिए के eligibility मतलब यूदिता होती है कैसे आप इस course में admission दे सकते हैं कितनी इस course के fees होती है इस course को करने के बाद करियर में आपको कौन-कौन से job opportunities बिलती है और job में कितनी salary आप earn कर सकते हैं So, वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लिजे ताकि education, jobs, career और business related videos पे आप हमेशा updated रहे हैं या जितने भी Indians इंडिया में इंडिया से बाहर ट्रेवल करते हैं सभी को अच्छे package जिसमें उनका रहना, खाना, पीना और घूमना हर जगा लगजूरिस की जुरूरत पढ़ती है और ट्रेवल करने के लिए maximum सभी को किसी ना किसी से suggestion लेने की जुरूरत भी पढ़ती है जैसे कौन सी जगा घूमने के लिए अच्छी रहेगी, कैसे उस जगा पे घूमने जा सकते हैं वहाँ जाने के लिए flight tickets की option क्या है, वहाँ पे best hotel कौन से है, वहाँ पे घूमने वाली जगा कौन कौन सी है, कितले दिन का trip best रहेगा और वहाँ पे local transport में क्या best option होती है इन्ही सभी तरह के काम को manage, travel and tourism management वाले करते हैं तो अगर इन सभी तरह के कामों को manage करने में आपका interest है, तो आप Diploma in Travel and Tourism Management के course को कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या होता है Diploma in Travel and Tourism Management का course और कैसे आप इस course को कर सकते हैं Diploma in Travel and Tourism Management का course एक diploma level का course है, जिसकी total duration एक साल तक की होती है आप इस course को minimum 12th के बाद या अपनी graduation के साथ या graduation के बाद भी कर सकते हैं इस course को करने के लिए 12th में branch matter नहीं करती, आप किसी विश्ट्रीम जैसे arts, commerce या science के बाद इस course को join कर सकते हैं Diploma in Travel and Tourism Management के course के दरन आपको different subjects के बारे में पढ़ाया जाता है जैसे fundamentals of travel and tourism, geography and tourism and destinations in India, resorts and transportation management, principles of marketing, tourism management, organization behavior और भी बहुत कुछ और इतना ही नहीं इस course के दरन आपकी grooming और personality को भी develop किया जाता है अगर आपको English में बात करने में problem होती है, तो इस course के दरन आपको spoken English की classes भी दी जाती है ताकि आप अपनी English को improve कर सकें और आपको इस course के दरन डिफरेंट job profiles की interviews के लिए भी prepare किया जाता है ताकि आप interviews के दरन आपको best perform कर सकें और best career option को achieve कर सकें और सबसे बड़ी बात हमारे institute में ये training आपको industry experts और certified trainers प्रोवाइड करते हैं अब बात करते हैं admission process की तो अगर आप Diploma Intervalent Tourism Management के course में admission लेना चाहते हैं तो आप हमारी website www.alrosinstitute.com पे online admission form फिल करके भी admission ले सकते हैं या आप हमें हमारे दिये गए number plus 919582309117 पे call ये वर्टसेप करके भी admission के process के बारे में जान सकते हैं admission form का link हमारी इस वीडियो की description में भी दिया गया है जिसे आप description में जाकर वहां से click करके भी उसे fill कर सकते हैं और अगर course phase की बात करो तो Diploma Intervalent Tourism Management के course की total phase सिर्फ 55,000 रुपे तक होती है जिसे आप आसान किस्तों में मतलब different installments में भी दे सकते हैं और अगर आप fees देने के लिए student education loan करवाना चाहते हैं तो उसमें भी हम आपकी help करते हैं अब बात करते हैं job opportunities की तो friends आप सोच रहे होंगे कि अगर आप Diploma Intervalent Tourism Management के course को join करते हैं तो क्या आपको इस course को करने के बाद job मिलेगी या नहीं अगर मिलेगी तो कौन से job होगी और उस job में कितनी salary होगी तो मैं बताना चाहता हूँ कि इस course को सफ़ता पुरा करने के बाद आप आसानी से अपने skills के उनसार different sectors में job के लिए apply कर सकते हैं जैसे travel agencies, tourism companies, IT companies, school or colleges, postals and resorts, airlines, shipping companies और भी बहुत कुछ और इन सभी sectors में आप different तरह की jobs के लिए apply कर सकते हैं जैसे tourism manager, travel consultant, transport administrator, regression manager, event manager, HR manager, business consultant, marketing manager, finance manager, reservation agent, travel agent, travel executive, tour operator और भी बहुत कुछ और अगर salary की बात करें तो इस course को सफ़ता पुरुपुरा करने के बाद आप काफी अच्छे लेवल पे salary earn कर सकते हैं इस course को करने के बाद 2-5 लाग रुपे तक सालाना आपकी salary तो रहेगी हैं बाकि आप अपने skills के अनुसार 5-7 लाग रुपे तक सालाना भी असाने से as a fresher level पे earn कर सकते हैं depend करता है कि आप कि इस job profile के apply कर रहे हैं और इतना ही नहीं 2-3 सार के experience के साथ आप 7-10 लाग रुपे तक सालाना भी असाने से कमा सकते हैं तो अगर शॉट में diploma interval and tourism management के course के बारे में बताऊं तो इस course के total duration एक साल तक की होती है जिसे आप online या classroom training दोनों में अपनी सहुलित के अनुसार कर सकते हैं इस course को आप minimum 12 के बाद join कर सकते हैं और 12 में branch matter नहीं करती आप किसी भी stream जैसे arts, commerce और science के बाद इस course को join कर सकते हैं इस course के total fees सिर्फ 75,000 रुपे तक होती है जिसे आप असान किस्तों में भी दे सकते हैं अगर every salary की बात करूं तो इस course को करने के बाद 2-5,000,000 रुपे तक सालाना आपके salary तो रहे की ही बाकी आप अपने skills के अनुसार 5-7,000,000 रुपे तक सालाना भी असानी से as a fresher level पे earn कर सकते हैं और अगर job opportunities के बात करूं तो इस course वो सफता पुरब पुरा करने के बाद हम आपकी job लगने में भी पूरे साहता करते हैं So, thank you so much friends आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छे लगा हो और आपको Diploma in Travel and Tourism Management के course के बारे में सब समझ आया हो अगर फिर भी score से समझता आपका कोई भी question है तो बेजी जगा आप comment section में comment करके या हमें हमारे दिये गए number प्लस 919582309117 पे call ले WhatsApp करके भी पूच सकते हैं और हमारे training locations हैं दिल्ली एंड देहा दून अली Thank you so much friends मैं आपके च्छे करियर की कामना करता हूँ आपके च्छे कामना करता हूँ